मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल है भाई लोग। मैं आपका दोस्त आपका भाई sujit kumar अपने इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। मैं sujit kumar और कर अपन इस यूट्यूब चैनल में स्वागत करा है। आज हम नागपुरी व्याकरण के अगले टॉपिक के बारे में पढ़बे जो कि है वचन। तो चला स्टार्ट कर रही। देखिए वचन है कि वचन वचन उ शब्द है के जेकर से संज्ञा सर्वनाम चाहे क्रिया कर एक चाहे बगरा कर बोध होएला। मतलब कि वचन वो शब्द होता है जो संज्ञा का या सर्वनाम का या क्रिया का जो काम हो रहा है वो एक रूप में हो रहा है या उसके अनेक रूप में हो रहा है उसको बोध करता है। ठीक है, तो वचन उ शब्द है कि जेकर से संज्ञा सर्वनाम चाहे क्रिया कर एक चाहे बगरा कर बोध होएला उके वचन कहल जाला। ठीक है, वचन कर मतलब व्याकरण नंबर। ठीक है, मतलब वचन कर मतलब होला कि व्याकरण में नंबर संख्या चाहे गिनती से होएला। ठीक है, यहाँ पास व्याकरण है दोस्तों। यहाँ क्या कह दिया है कि यदि नंबर है या संख्या है चाहे गिनती है तो वो क्या है, वचन है। ठीक है, तो देखिए नागपुरी में दुई वचन होला, जैसा हिंदी में होता है एक वचन बहुवचन, तो उसी प्रकार नागपुरी में भी एक वचन और बहुवचन होते हैं। ठीक है, जिसमें से कि एक वचन किसको कहते हैं, तो चलिए हम लोग एक वचन को जान लेते हैं। तो एक वचन जेकर से शब्द कर एक जीव चीज चाहे काम कर बोध होएला। मतलब कि वहां पास एक जीव है या एक चीज है या एक काम का बोध हो रहा है तो उसको बोलेंगे कि एक वचन है। जैसन नदी, पहाड़, गछ, सड़क, छुआ, पठरू, कड़रू इत्यादि। ठीक है, उसी प्रकार है बहुवचन, जेकर से शब्द के एक से बगरा बोध होएला, मतलब एक से अनेक यद-, अनेक यदि बोध होता है तो उसको बहुवचन कहते हैं। जैसन, अ, मर्द मन, पुतौ मन, ना, दमाद मन, हमरे मन, ई मन और ऊ मन इत्यादि। ठीक है, तो ये क्या है, बहुवचन में नागपुरी के उदाहरण थे। अब आगे है कि नागपुरी वचन कर विशेषता, मतलब नागपुरी में वचन का क्या विशेषता है उसके बारे में। तो इसका क नंबर का विशेषता है कि नागपुरी में एक वचन और बहुवचन में शब्द का रूप नहीं बदलेला। मतलब एक वचन और बहुवचन में शब्द का रूप नहीं बदलेला, सिर्फ बहुवचन शब्द कर संगे मन, माने चाहे सब जोड़ देवल जाला। मतलब एक वचन से बहुवचन में नहीं बदलता है, लेकिन जो बहुवचन का शब्द होता है उसमें मन या माने या सब जोड़ दिया जाता है। ठीक है, जैसे ले लेते हैं एग्जाम्पल में, एक साइड हम लोग एक वचन ले लिए हैं, इधर बहुवचन ले लिए हैं। तो देखिए क्या है, जैसन चरई, तो यहाँ पर जुड़ गया मने तो हो गया चरई मने, ठीक है। अदमी, तो यहाँ पर जुट गया मन तो हो गया अदमी मन, ठीक है। उसी प्रकार जनी, तो यहाँ पर जुट गया मन तो जनी मन। या धान धान सौब या सौब धान, मतलब हम लोग सौब को आगे भी लगा सकते हैं या पीछे भी लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पास मन या मने या सौब जोड़ दिया जाता है बहुवचन बनाने के लिए, ठीक है। अब ख नंबर का विशेषता है कि मन चाहे मने बहुवचन में बराबर संज्ञा कर बाद लगेला, मतलब जहां संज्ञा आएगा उसके बाद जो है मन या मने का उपयोग किया जाएगा, ठीक है। मुद्दा सौब सौबे या सभे कर प्रयोग शब्द के आगे या पाछे दुइयो बटे में एक दने लगावल जाला। मतलब देखिए जहाँ पर सौब है, सौबे है या सभे है, उसको आप सेंटेंस के या तो आगे या तो पाछे दोनों तरफ यूज कर सकते हैं। जैसे कि दादा मने कने चल गेल, ठीक है। तो यहाँ पर दादा मने यानी कि मने जुट गया, यहाँ पर क्या था, संज्ञा था तो संज्ञा के साथ मने जुट गया। उसी प्रकार भौजी मन घरे कोठरी में आ हैं, ठीक है, मतलब भाभी लोग घर में हैं। उसी प्रकार सौब चाउर दहे बोहाय गेलक, ठीक है। तो यहाँ पास क्या हो गया, सब बोहाय गेलक, तो यहाँ पर सब का उपयोग पीछे भी कर सकते थे लेकिन यहाँ आगे कर लिए हैं, ठीक है। आगे छौआ सौब या सौब छौआ छगरी चराए गेलें, ठीक है। तो यहाँ पास हम लोग क्या किए हैं, एक में सौब को पाछे रखे हैं, एक में सौब को आगे रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पास दिया गया था कि सौब सौबे या सभे का प्रयोग हम लोग सेंटेंस के आगे या पाछे दुइयों बटे कर सकते हैं, या मन मने बहुवचन बनाने के लिए संज्ञा के पाछे लगाया जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे है ग नंबर का उसका यूज कि जखन संज्ञा कर आगे संख्या शब्द रहेला तखन संज्ञा कर बादे मन मने सौब नई नी जोड़ल जाला, ठीक है। मतलब जो ये सब शब्द हैं मन मने सौभे, ये सब नहीं जोड़ा जाता है जब संख्या का शब्द दिया रहेगा तब। जैसे कि एग्जाम्पल है कि दस रुपया, तो दस दिया गया था तो यहाँ पर मन मने या सौबे नहीं जोड़ा गया, जैसे कि तोर ठन दस रुपया है, ठीक है। तो यहाँ पास मन मने या सौब नहीं जोड़ा गया है। पांचों बहिन इंदिरा नहाए गेलें, तो यहाँ पास भी मन नहीं जोड़ा गया है क्योंकि पांच संख्या दिया गया था। सौबे दिया नीझ गेलें, तो यहाँ पास देखिए सब दिया का बात किया है, संख्या बात नहीं किया है, तो यहाँ पर सौबे का उपयोग हम लोग कर लिए, ठीक है। लेकिन यहाँ से क्या समझें कि यदि सेंटेंस में संख्यावाचक रहेगा तो वहां पर बहुवचन बनाने के लिए डायरेक्ट यूज कर देंगे, वहां पर सौब सौभे या सौभे का यूज नहीं करेंगे। चलिए आगे देख लेते हैं।
आगे है घ नंबर का कि जखन बेजान वाचक शब्द कर संगे मन मने सौब रहेला सेखन बहुवचन कर संगे समूह कर भाव प्रकट होएला। ठीक है, मतलब बोला है कि जिस समय जो है बेजान वाचक शब्द रहेगा तो उस समय इसका भाव प्रकट होगा। जैसे कि पोखरा में पखना मन निकसत हैं, तो यहाँ पास क्या हो रहा है, उसका प्रकट हो रहा है भाव कि वहां से निकस रहा है, निकल रहा है। ठीक है, हिया कुर्सी मन टेंगराला है, तो यहाँ पास कुर्सी क्या है, एक सैयार का रखा गया है, तो यहाँ पास इसका दिया गया है, उसका भाव प्रकट हुआ है। जैसे दर्जी मने लुगा मन सियत हैं, तो यहाँ पास क्या है, उसका भाव प्रकट किया गया है कि क्या काम कर रहा है, तो लुगा मन के सियत हक है। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। तो आगे है अंग नंबर का कि नागपुरी में वचन कर रूप संज्ञा सर्वनाम विशेषण और क्रिया में होएला। ठीक है, मतलब वचन कर यदि हम लोग प्रयोग करेंगे तो या तो उसको संज्ञा होना चाहिए, या सर्वनाम होना चाहिए, या विशेषण होना चाहिए, या तो क्रिया होना चाहिए। जैसन बज बजनिया मन नगरा बजाए बे। ठीक है, तो संज्ञा में यहाँ क्या हो गया, बजनिया यहाँ पर संज्ञा था, मन का प्रयोग यहाँ कर लिए। उसी प्रकार हमरे मन गोतिया जाएक नहीं पारब, यहाँ पर सर्वनाम में हम लोग क्या कर दिए, हमरे मन, यानी कि हम में मन का प्रयोग कर दिए, यानी कि बहुवचन बना लिए एक वचन से। बियाह में बड़का बड़का मन जाबे नहीं करल, यानी कि बड़का बड़का लोग भी यहाँ में जाबे नहीं करल, तो यहाँ पास विशेषण का प्रयोग कर लिए बड़का बड़का, तो क्या था बड़का यहाँ पर विशेषता था, तो विशेषण में बहुवचन का प्रयोग करने के लिए मन का यूज कर लिए, यानी कि संज्ञा में ही यूज कर सकते हैं, सर्वनाम में भी कर सकते हैं और विशेषण में भी कर सकते हैं। उसी प्रकार क्रिया विशेषण या क्रिया में देख लेते हैं। जैसे लाल मोहन कर सहिया मन आलय, यानी कि वहाँ पास विशेषण क्या था कि सहिया यहाँ पास क्या है आलय, तो यहाँ देख लिए सहिया मन यूज कर लिए, क्रिया का विशेषता था सहिया, तो सहिया मन यहाँ पास बहुवचन बना लिए। ठीक है, उसी प्रकार च नंबर का है कि एक वचन शब्द के बहुवचन बनाए ले उकर रूप के बदले नी होएला, मतलब ओकर रूप नी बदलेला, खाली ओकर मन मने या सब लगा देल जाला। जैसे एक वचन एक साइड ले लिए, एक साइड बहुवचन ले लिए हैं। ठीक है, तो यहाँ पास है कि घोड़ा तो हो गया घोड़ा मन, हाथी तो हाथी मन, छगरी तो छगरी मन, कुकुर तो कुकुर मन, बेंग तो बेंग मन। ठीक है, उसी प्रकार आगे है छः नंबर का कि कहो कहो मन कर ठावे इन लगाए के हो बहुवचन बनेला। जैसन मोय तोय का बहुवचन हमरे मन तोहरे मन होला, इकर बदला हमरिन या तोहरिन या हामिन या तोहिन या हमिन तुहिन का व्यवहार होएला। यहाँ पास बोला है कि कभी कभी हम लोग मन का उपयोग न करके उसमें इन लगाकर बहुवचन बनाते हैं। जैसे कि मोय तोय शब्द था तो मोय तोय शब्द का यदि बहुवचन बनाए तो हमरे मन तोहरे मन हो गया, यानी कि यहाँ पास मन का उपयोग हो गया। ठीक है, अब इसका एक और रूप होता है कि हमरिन और तोहिन, तो यहाँ पास इन का प्रयोग हो गया। ठीक है, और इसका ही एक और रूप होता है कि हामिन तोहिन। ठीक है, एक और रूप होता है कि हमिन और तुहिन। ठीक उसी प्रकार है ज में कि मन के बारे में बताया गया है कि मन का यूज। तो देखिए मन व्यवहार आदमियों ले होएला, मतलब मन का प्रयोग आदमियों ले करल जाएला। जैसे ओहे मन आलय, तो कौन आया, तो वो लोग आए थे, तो वहाँ पर मन का प्रयोग कर दिए बहुवचन बनाने के लिए। मन कर प्रयोग इच्छा में हो करल जाएला, मतलब मन का प्रयोग इच्छा में भी करल जाता है। जैसन जेकर मन में आ है जाए सकेला, मतलब जिसका मन में है जाने के लिए तो वो जा सकता है। उसी प्रकार मन कर व्यवहार मन बुद्धि वास्ते करल जाएला। जैसन मोर मन में ई बात नहीं रहे तोर मन में का है के मोय ना जानो, तो उसका मन में क्या है वो मैं नहीं जान रहा। तो यहाँ पर मन बुद्धि में भी मन का प्रयोग किया जाता है, बहुवचन बनाने के लिए भी मन का प्रयोग किया जाता है, आदमियों को बहुवचन बनाने के लिए भी मन का प्रयोग किया जाता है। उसी प्रकार मन का प्रयोग एक और है कि एक से ज़्यादा आदमी के बदा, बतायक ले मन का प्रयोग करल जाला। जैसन दस झनक कर फांसी होलक, तो यहाँ पास मन का प्रयोग क्या करने के लिए एक से ज़्यादा आदमी के लिए कहिए, या चार जन को पटकालना, यानी कि चार जन तो पटकाल थी। ठीक है, अब हम लोग क्या करते हैं कि इसका आगे का यूज देख लेते हैं। आगे है नागपुरी संज्ञा मनक एकवचन से बहुवचन बनाए ले उकर अंत में मन या मने प्रत्यय जोड़ देवल जाला। तो यहाँ पास हम लोग आगे से देख ले रहे हैं, यानी कि बहुवचन बनाने के लिए मन या मने का प्रयोग कर दिया जाता है। जैसे कि जनी तो जनी मन या जनी मने, छोड़ी तो छोड़ी मन या मन छोड़ी मने, पठरू तो पठरू मन या मने, छुआ तो छुआ मन या मने, अंधरा तो अंधरा मन या अंधरा मने, बूढ़ा तो बूढ़ा मन या बूढ़ा मने, नेता तो नेता मन या नेता मने, घोड़ा तो घोड़ा मन या घोड़ा मने। ठीक है, और यहाँ पास क्या है कि मन और मने कर प्रयोग संज्ञा कर बाद होएला। ठीक है, मतलब मन और मने का प्रयोग संज्ञा के बाद में किया जाता है। उसी प्रकार आगे है कि जोन शब्द कर शुरुआत स अक्षर से होएला उकर शुरू में ई या अ जोड़ देवल जाला बहुवचन बनावेला। जैसन स्कूल तो ई स्कूल, स्थान तो अस्थान। ठीक है, उसी प्रकार आगे है कि मन का प्रयोग दोस्त संगी आदि गोतिया आदि कर अर्थ में हो होएला। जैसन लगे तब साहेब मन के लोटा पानी मन देवा।
ठीक है, तो यहाँ पास पानी का उपयोग मन का जोड़ हो गया। आ, ए हे मन धीरन मनक जमीन हेके, यानी कि यहाँ पास भी जमीन के लिए मनक का प्रयोग कर दिए। या गोतिया मन आलें, तो यहाँ पर भी उसका प्रयोग कर दिए, यानी कि एक से ज़्यादा आदमी आए तो गोतिया मानक के लिए भी बहुवचन का प्रयोग कर दिए। तो आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।